अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Sadia Uzair. Welcome back to Sadia Uzair's kitchen. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूं बहुत ही मज़ेदार और क्रिस्पी से चिकन box patties. तो रेसिपी पसंद आए वीडियो को लाइक शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए स्टार्ट करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पर मैंने लिया है एक इलेक्ट्रिक चॉपर और इसमें डालेंगे सबसे पहले 250 ग्राम boneless chicken, one third cup mozzarella cheese, एक खाने का चम्मच soya sauce, एक खाने का चम्मच नींबू का रस, आधा चाय का चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च, दो खाने के चम्मच oil, एक चाय का चम्मच tikka masala powder. अगर आप नहीं ऐड करना चाहते तो आप इसे स्किप कर दें और साथ ही बाकी तमाम स्पाइसेस को थोड़ा सा तेज़ करके अपने हिसाब से एडजस्ट कर लें। One fourth teaspoon black pepper powder, आधा चाय का चम्मच या हस्ब ज़ायका नमक और एक सब्ज़ मिर्च शामिल करके इन तमाम चीज़ों को बहुत अच्छे से पीस लेंगे। तो ये देखें, चिकन के साथ तमाम चीज़ें बहुत अच्छे से बारीक पिस गई हैं। अब इसे box patties तैयार करेंगे। पैटीज़ बनाने के लिए हमें समोसा पट्टियों की ज़रूरत होगी और अगर आप ये समोसा कवर घर में बनाना चाहते हैं तो इसकी रेसिपी आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं। इसी के साथ यहाँ पर मैंने दो खाने के चम्मच मैदे में थोड़ा सा पानी मिक्स करके इस तरह का एक थिक पेस्ट तैयार कर लिया है। तो एक पट्टी के सेंटर में ब्रश की मदद से ये वाला पेस्ट लगाएंगे और दूसरी पट्टी को इसके ऊपर रख कर चिपका देंगे। यहाँ पर मैंने आसानी के लिए चिकन की फिलिंग को एक पाइपिंग बैग में डाल लिया है। आप इसको चम्मच की मदद से भी रख सकते हैं। तो सेंटर में इस तरह से थोड़ी सी चिकन की फिलिंग रखेंगे, लेकिन चिकन की फिलिंग से इसको बहुत ज़्यादा ओवरलोड भी नहीं करना। अब दोनों समोसा पट्टियों में से जो पट्टी नीचे है उसकी एक साइड को पहले इस तरह से ऊपर ओवरलैप करेंगे। पट्टी इस तरह से लंबी हो तो आप इसे इस तरह से अंदर फोल्ड कर दें या आप सीज़र की मदद से इसे काट भी सकते हैं। फिर उसी पट्टी के दूसरे सिरे को ओवरलैप करेंगे। अब दूसरी समोसा पट्टी के एक सिरे को इस तरह से ऊपर करके इस पर ब्रश की मदद से मैदे और पानी का पेस्ट लगाएंगे और लास्ट वाले सिरे को इस तरह से इसके ऊपर चिपका कर इसे अच्छे से सील कर देंगे। दोनों साइडों से एक्स्ट्रा पट्टी को इस तरह से सीज़र की मदद से काट देंगे। ये देखें, सेम इसी तरह से तमाम box patties तैयार कर लेंगे। अब इस पॉइंट पर आप इन्हें फ्रीज़ भी कर सकते हैं और चाहें तो फ्राई करके सर्व भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आप इन्हें मज़ीद क्रिस्पी बनाना चाहते हैं तो सबसे पहले इनके ऊपर हम अंडे की कोटिंग करेंगे। इस तरह से बहुत अच्छे से हर तरफ अंडा लगाएंगे और उसके बाद इसके ऊपर इस तरह से हर तरफ बहुत अच्छे से breadcrumbs लगा देंगे। इस तरह से साइडों पर भी चारों तरफ अच्छे से breadcrumbs लगाएंगे। तो ये देखिए, सेम इसी तरह से तमाम box patties पर अंडा और breadcrumbs लगा लेंगे। और इस पॉइंट पर अगर आप चाहें तो इन्हें जिपलॉक बैग में या एयर टाइट डब्बे में डालकर फ्रीज़र में स्टोर भी कर सकते हैं। और फ्राई करने के लिए इनको हल्की आंच पर फ्राई करेंगे, तेज़ आंच पर इनको फ्राई नहीं करना, क्योंकि इसमें जो हमने कीमा शामिल किया है वो बिल्कुल कच्चा है, पकने के लिए उसे टाइम चाहिए होगा। तेज़ आंच पर फ्राई करेंगे तो इनके ऊपर बहुत जल्दी कलर आ जाएगा, लेकिन कीमा अंदर से कच्चा रह जाएगा।
तो हल्की आंच पर यहाँ पर तकरीबन सात से आठ मिनट लगे हैं इनको फ्राई होने में और आप देखें बहुत ही अच्छा कलर आ गया है, क्रिस्पी भी हो गए हैं, साथ ही साथ कीमा भी बहुत अच्छे से पक गया है। ये देखें। आई होप आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशंस भी ऑन कर लीजिएगा और इस मज़ेदार सी रेसिपी को ट्राई करें तो कमेंट सेक्शन में भी ज़रूर बताइएगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।